सेलו दोस्तों वेल्कम टू मैं चैनल दोस्तों मैं एक नए वीडियो के साथ आप लोगों के पास आपलोगوں के लिए सरुक्त लाया हूँ जो वो नहीं करेंगे तो आपको पूरा परिशानी होने लगेगी कोई पर चीज सेव अगरे नहीं होगा तो उसको सोल्ब करने के लिए मैं ये वीडियो लाया हूँ दोस्तो मैं बहुत सारे वीडियो लाता रहा हूँ अपनों का सपोर्ट बना रहे मेरा वीडियो को लाइक कर दिए सब्सक्राइब कर दिए चैनल को अगर नहीं है तो दोस्तो मैं बहुत सारा वीडियो बनाया हूँ जिसके वएसे आप मेरे चैनल पर भी देख सकते हैं जो सारा वीडियो होगा रहे हैं उसमें सारा देख सकते हैं तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं दोस्तो एक बटन है बटन सेल जिसको बोलते हैं जो यह CPU में होता है अगर वो अगर आप नहीं करेंगे कि लागने नहीं अगर तो आपको वो प्रोल्म कोई बबी प्रोल्म करेंगे तो वो शेव नहीं होगा यहां नहीं होगा तो फिर वो v Sask बार बार्बार प्रोल्म आते इसको हट गिया इसतरे से अब यह पूरा button cell है इस तरह से लगा हुआ button cell है इसको आपको पैनल को अं करने से पेले आपको यह इंसुलेटर हटा लेना चाहिए ताके आपको सारा से रहे पैनल में जो इसका memory होता है इस CPU में एक memory होता है जो इसको save रखता है तो इसलिए उससे पहले आप इसको निकालने तभी अच्छा रहेगा ताके आपको सारा प्रोडम इसमें सारा चीज से होता रहेगा जितना भी प्रोडम करते हैं जितना भी कॉन्फरिकेशन करते हैं जितना भी ट्रबल्स होगा रहे हो सकता है कि इतना size का बेटरी तो यह बहुत ध्यान से निकालना है इसका जो यह डैमेज हो सकता है इसका clip तो यह कुछ से स्कार बैटरी है आपको दिखा रहा हूं में कि यह बैटरी है इस बटन से जिसको बोलते हैं यह बैटरी यह तिन वोल्ट का बैटरी है एक्षिली इन वोल्ट यहां पर लिखा हुआ है तीन वोल्ट लिखा हुआ है यह तीन वोल्ट का बैटरी पैना सोनिक बैटरी है यह तो यह positive positive सामने रहेगा तो इसलिए इसको इस तरह से इस तरह से इसको यहां पर फसा करके इंसर्ट कर देना है इसको इस तरह से यह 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 बैटरी डैमेज भी हो सकता है यह बैटरी यह डिश्चार्ज भी हो सकता है तो इसको टाइ कुछ भी बैटरी को तया सकता है तुछ लिए बैटरी को अब टाम टुटाम करते रहते है कितना है कितना है लारिट क्या है इसका ही ड्लाइप